dmrc का पेपर दोस्तों जो कि 17 फरवरी 2020 को हुआ था, वह पेपर अपना चल रहा है। इसके 25 क्वेश्चंस मैंने पहले अपलोड कर दिए हैं, 25 क्वेश्चंस इस वीडियो में हैं। दोस्तों आपको और अधिक इसी प्रकार के पेपर्स के साथ क्वेश्चंस चाहिए तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया तो आपको तुरंत नोटिफिकेशन रोज़ डेली मिलेगा। और उसी के साथ अगर आपको नोटिफिकेशन फिर भी नहीं मिलता तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल पर जुड़ जाइए। टेलीग्राम पर भी हमारा चैनल है balaji iti के नाम से, तो आप वैसे डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक दी है, वहाँ पर जाकर और आप टेलीग्राम से जुड़ जाते, जुड़ जाओगे तो आपको तुरंत वहाँ पर वीडियो अपलोड मिलेगा। ठीक है दोस्तों, और जो हमने इसके साथ 8 वीडियो अपलोड कर दिए हैं, आठों वीडियो आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएंगे, पुराने वाले वीडियो भी, ताकि आप उनको भी देख सकें। इस वीडियो के साथ हमने दो सौ, दो सौ, टोटल 200 क्वेश्चंस अपलोड कर दिए हैं और इसी हिसाब से हम टोटल 1000 क्वेश्चंस करेंगे। टोटल 1000 क्वेश्चंस हम technical के करेंगे, जो आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद रहेंगे। क्वेश्चन सभी दोस्तों वह रहेंगे जो एग्ज़ाम में आए हुए हैं और हम डायरेक्ट आपको पेपर ही सोल्व करा रहे हैं, सोल्व पेपर करवा रहे हैं। ठीक है, तो आप हमसे रेगुलर जुड़े रहिए। जैसा कि दोस्तों आपके सामने पहला ही क्वेश्चन है, पेपर के हिसाब से 26वां क्वेश्चन है, क्योंकि हमने पिछली जो इससे क्लास थी उसमें हमने 25 क्वेश्चंस करवा दिए हैं। अब ये चलेगा 26वां क्वेश्चन और आज का पहला क्वेश्चन, लेड एसिड बैटरी में सेपरेटर की सामग्री किस प्रकार की होती है। देखिए लेड एसिड जो बैटरी होती है उसमें सेपरेटर की जो सामग्री होती है वह किस प्रकार की होती है, यहाँ ऑप्शंस भी दिए हैं, नरम, कठोर, अघुलनशील या छिद्रयुक्त। तो दोस्तों आपका आंसर होगा छिद्रयुक्त। ठीक है, अगला जो क्वेश्चन है वह है फ्लक्स की एसआई इकाई है। देखिए फ्लक्स की एसआई इकाई क्या है, तो फ्लक्स की जो एसआई इकाई है वह है वेबर। वेबर फ्लक्स की एसआई इकाई है। तीसरे नंबर के क्वेश्चन पर चलते हैं। एक स्टेपर मोटर मूलतः एक होती है। देखिए दोस्तों स्टेपर मोटर जो होती है ना वह तुल्यकालिक मोटर होती है, तुल्यकालिक मोटर होती है। ठीक है, ये ध्यान रखना। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित मशीनों में से किसका उपयोग लकड़ी के रद्दे, वृत्ताकार आरी और एमजी सेट में किया जाता है। देखिए यहाँ पर कुछ वर्क के नाम दिए हैं कि किन किन में उस मोटर का उपयोग किया जाता है। रद्दे में, वृत्ताकार आरी और एमजी सेट में किस जनित्र का प्रयोग किया जाता है। तो दोस्तों सॉरी मोटर का उपयोग किया जाता है। तो दोस्तों डीसी शंट मोटर का उपयोग किया जाता है। डीसी शंट मोटर को अपन डीसी शंट मोटर जो है ना उसको मोटर भी बोल सकते हैं और इसी को अपन जनित्र भी बोल सकते हैं, ठीक है। इसी को अपन दोस्तों आप सोच रहे होगे कि यह बात क्यों बता रहे हैं कि वे जनित्र हैं, जनित्र वही होती हैं, वो तो सभी को पता है, लेकिन मैं इसलिए बता रहा हूँ कि यहाँ पर जो होता ना, यहाँ पर ऑप्शन क्वेश्चन में दिया है कि वृत्ताकार आरी और रद्दे, इनमें तो मोटर का प्रयोग किया जाता है, लेकिन एमजी सेट जो होता है ना, तो इसमें थ्री फेज मोटर के साथ डीसी जनित्र लगा होता है जो एसी को डीसी में बदलता है एमजी सेट, है ना। तो अब आप बोलोगे कि एमजी सेट में तो मोटर का उपयोग थोड़ी होता है, जनित्र का होता है। तो दोस्तों जो डीसी शंट मोटर है ना वही जनित्र है, यानी कि इसको मशीन बोला जाता है, डीसी मशीन बोला जाता है, डीसी शंट मशीन बोला जाता है। इसको जनित्र भी बोल सकते हैं और मोटर भी बोल सकते हैं। इसका दोनों काम होता है। अगर इसको यांत्रिक बल देंगे तो यह विद्युत उत्पन्न करेगा और विद्युत देंगे तो यह यांत्रिक बल उत्पन्न करेगा, यह ध्यान रखना। तो इसको अपन मोटर्स भी बोल सकते हैं और जनित्र भी बोल सकते हैं, यह एक ही चीज़ है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन से आपका तीस नंबर का क्वेश्चन से, निम्नलिखित में से कौन सी धारा की इकाई है? देखिए धारा की इकाई एम्पियर है, ये सभी को पता होगा, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। इस प्रकार की क्वेश्चन बहुत ही सिंपल हैं, इनको तो अपन को छोड़ने का कोई ये नहीं बनता, ठीक है। इसको गलत करने का कोई ये नहीं है, ये ही अपन को नंबर दिलाते हैं। बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, नॉर्मल क्वेश्चन है, आईटीआई में सबसे पहले यही बताया जाता है, ठीक है। और इसके साथ वोल्ट, वोल्ट तो विभवांतर की इकाई है, ईएमएफ भी बोला जाता है विभवांतर को, इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स हिंदी में बोले तो विद्युत वाहक बल। ओम किसका है? तो यह प्रतिरोध का है। किलो वाट घंटा और ये एनर्जी मीटर का है। बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, एस सी आर एक स्विच है, S C R semi control rectifier, control rectifier जो है एक स्विच है, एक दिशीय स्विच है दोस्तों, ध्यान रखना, एक दिशीय स्विच है, ये ध्यान रखना आप। अगला क्वेश्चन है बत्तीसवां नंबर क्वेश्चन है आपका, एक सिंगल फ़ेज़ एसी मोटर को स्वप्रवर्तित बनाने के लिए को मुख्य वाइंडिंग में जोड़ जोड़ना जोड़ने की आवश्यकता होती है। यहाँ पर छिपा हुआ है, ध्यान रखना, जोड़ने लिखा है, जोड़ने की आवश्यकता होती है दोस्तों। देखिए दोस्तों इसमें क्या होता है कि एक सिंगल फ़ेज़ जो एसी मोटर है उसको स्वपरिवर्तित सेल्फ स्टार्टिंग सेल्फ स्टार्टिंग यानी कि वह स्वयं चल जाए बनाने के लिए को मुख्य वाइंडिंग में जोड़ने की आवश्यकता होती है। तो सहायक वाइंडिंग जो एक्सोलरी वाइंडिंग होती है उसको जोड़ा जाता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, एक प्रत्यावर्तक यानी कि प्रत्यावर्तक को इंग्लिश में बोला जाता है अल्टरनेटर। अल्टरनेटर के कोर को लेमिनेटेड, लेमिनेटेड क्यों किया जाता है? देखिए पत्तियां होती है, पत्तियां को यानी कि उनकी मोटे होती है, अ, जीरो दशमलव थ्री फाइव और, अ, जीरो दशमलव तीन पाँच और जीरो दशमलव छः के लगभग होती हैं, ये ध्यान रखना। जो उनको क्या करते हैं, उनको चिपकाया जाता है, लेमिनेटेड किया जाता है इंसुलेशन द्वारा, ठीक है, उसको मोटी परत बनाया जाता है पतली पतली पत्तियों की। तो वह इसलिए क्यों बनाते भाई, एक लोहा सिस्टमेटिक कर देते तो, लेकिन इसको पत्तियों से क्यों जोड़ा जाता है? तो वह इसलिए कि भंवर धारा हानि होती है एक, जो इस पर को प्रभाव डालती है, तो भंवर धारा हानि को कम करने के लिए ही लेमिनेटेड किया जाता है, ये ध्यान रखना। अगला क्वेश्चन से आपका चौंतीसवां नंबर क्वेश्चन से कि डीसी मोटर की गति इनमें से किसके व्युत्क्रमानुपाती होती है? डीसी मोटर की गति किसके, यानी कि अगर गति, गति किसके व्युत्क्रमानुपाती होती है, भाई गति बढ़ेगी तो कौन कम होगा, फ्लक्स। ये फ्लक्स अगर कम रहेगा तो गति क्या होगी, बढ़ेगी, और फ्लक्स अगर अधिक रहेगा तो गति क्या होगी, कम होगी। ये ध्यान रखना, फ्लक्स बढ़ेगा तो गति कम होगी और गति कम होगी तो फ्लक्स क्या होगा, बढ़ेगा, ये ध्यान रखना। ठीक है, अगला क्वेश्चन से आपका यूनिवर्सल मोटर को के नाम से भी जाना जाता है। देखिए यूनिवर्सल मोटर एक सीरीज मोटर की तरह होती है, तो यहाँ पर श्रेणी मोटर आपका आंसर सही रहेगा। श्रेणी, ऐसी श्रेणी मोटर के नाम से भी जानी जाती है। देखिए ये डीसी श्रेणी मोटर, डीसी सीरीज मोटर होती है उसी की टाइप होती है, इसमें भी एक वाइंडिंग होती है, सीरीज वाइंडिंग, ओनली एक वाइंडिंग होती है। ठीक है, और इसमें रोटर होता है, ये ध्यान रखना। अगला क्वेश्चन से आपका चालक तार एवं पृथ्वी के बीच का विद्युत रोधन प्रतिरोध कितना होता है? देखिए चालक तार एवं पृथ्वी के बीच का विद्युत रोधन प्रतिरोध जो होता है ना, वह होता है आपका पचास, पचास प्रति परिपथ में बिंदुओं की संख्या। ठीक है, इसको मेगा ओम में मापा जाता है, ये ध्यान रखना, ये आपका चौथा ऑप्शन सही रहेगा। ठीक, अगला क्वेश्चन से आपका एक मानक फूड मिक्सर की घूर्णन गति कितनी होती है? मानक फूड मिक्सर की घूर्णन गति तीन हज़ार से चौदह हज़ार आरपीएम होती है दोस्तों। इसमें यूनिवर्सल मोटर होती है। ठीक है, यूनिवर्सल मोटर होती है, ध्यान रखना। अगला क्वेश्चन से आपका प्रत्यावर्तक रेटिंग यानी कि अल्टरनेटिंग की रेटिंग को किसमें मापा जाता है? तो प्रत्यावर्तक की रेटिंग किलो वाट एम्पियर में मापा जाता है, किलो वाट एम्पियर में मापा जाता है। ये डीसी जनित्र की किलो वाट में मापा जाता है। वोल्ट तो आप जानते हो विभवांतर की, विभवांतर की एसआई मात्रक है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, चेतावनी चिन्ह है कि पृष्ठभूमि किस रंग की होती है? देखिए पीले रंग की होती है, ये ध्यान रखना, पीले रंग की होती है। अगला क्वेश्चन है आपका, मरकरी वेपर लैंप में निम्नलिखित में से कौन सा प्रभाव लागू होता है? देखिए तापन प्रभाव, चुंबकीय प्रभाव, गैस आयनीकरण प्रभाव, रासायनिक प्रभाव। तो देखिए मरकरी वेपर लैंप में गैसीय आयनीकरण, गैस आयनीकरण प्रभाव लागू होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन से, एक नियॉन, नियॉन, नियॉन बोला जाता है, नियॉन टेस्टर को इसके वोल्टेज द्वारा निर्दिष्ट किया जाता है। कार्यकारी, कार्यकारी वोल्टेज के द्वारा निर्दिष्ट, जो जिसमें अपन कार्य कर रहे हैं वहीं से जो चेक करते हैं उसी से नियॉन लैंप जलता है, ठीक है। जिसको चेक कर रहे हैं उसी से लैंप जलता है, ये ध्यान रखना। अगला क्वेश्चन है, घर्षण टेप इनमें से किससे बना होता है? घर्षण टेप आसंजक युक्त संसिक्त सूती कपड़े से बनता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है आपका, आपूर्ति के एसी से डीसी में रूपांतरण में निम्नलिखित में से किसे एक मशीन की आवश्यकता होती है? तो रोटरी कन्वर्टर को, ठीक है। एसी से डीसी में रूपांतरण करने के लिए निम्नलिखित में से एक मशीन की आवश्यकता होती है, रोटरी कन्वर्टर। एमजी सेट में दो मशीनें होती हैं, थ्री फेज मोटर और डीसी जनित्र। दृष्टकारी में कोई मशीन नहीं होती, डायोड होते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन से आपका, एल्बो इनमें से किसके लिए उपयुक्त होते हैं? एल्बो छोटे बंकन के लिए उपयुक्त होते हैं दोस्तों, छोटे बंकन के लिए, ठीक है। अगला क्वेश्चन से, सोल्डर को रिकंडीशन करने के लिए उसमें कौन सा पदार्थ मिलाया जाता है? तो टीन का पदार्थ मिलाया जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन से आपका, जूम कर देता हूँ मैं इसको, सही से नजर नहीं आ रहा हो तो यहाँ से देखिए आप। यदि 15 ओम, 20 ओम और 35 ओम के तीन प्रतिरोध श्रेणी क्रम में संयोजित हैं तो कुल प्रतिरोध की गणना कीजिए। दोस्तों इसी प्रकार का क्वेश्चन यूपीपीसीएल के एग्जाम में भी आया था, जो मैंने बताया था। यानी कि इसी प्रकार के क्वेश्चंस हर बार रिपीट होते रहते हैं। यह है कि अंक जरूर चेंज कर देते हैं, लेकिन टाइप ये का ये रहता है। देखिए श्रेणी क्रम में हमेशा प्रतिरोध जो ओम में होता है वह हमेशा जुड़ता है श्रेणी क्रम में। जैसे कि यह एक प्रतिरोध है, सॉरी प्रतिरोध का सिंबल इस प्रकार से होता है, हाँ।
ये प्रतिरोध पहला, ये दूसरा, ये तीसरा, ठीक है। यह है पंद्रह, ये है बीस और ये है पैंतीस। तो यह है श्रेणी क्रम में। श्रेणी क्रम में हमेशा ध्यान रखना प्रतिरोध जुड़ते हैं, ठीक है। तो कितना हो गया, पैंतीस और पंद्रह पचास और बीस सत्तर, सत्तर ओम आपका आंसर सही रहेगा, ठीक है। ध्यान रखना, अगर ये समांतर में होते तो ये क्या होते हैं, जुड़ते नहीं, ठीक है। फिर इनके लिए सूत्र लगता, एक जो सूत्र कौन सा है, एक बटा आर टी यानी कि टोटल रेजिस्टेंस बराबर एक बटा आर वन प्लस एक बटा are to इस प्रकार से प्लस एक बटा आर एन, ठीक है। बढ़ते चलते अगला क्वेश्चन से आपका सैंतालीस नंबर क्वेश्चन से, एक एम्पियर घंटा इनमें से किसके बराबर है? एक एम्पियर घंटा दोस्तों इनमें से छत्तीस कुलाम के बराबर होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन से आपका, छत के पंखे को फर्श से ऊपर लटकाया जाना चाहिए। दोस्तों यह क्वेश्चन फिर से मैं बता रहा हूँ, आप वीडियो देख लेना पिछले वाले, यह आठवें नंबर वीडियो है, इससे पहले वाले का जो वीडियो देख लेना आप, पहला दूसरा तीसरा चौथा पांचवा छठा सातवां, ठीक है। उसमें आपको किसी ना किसी एक में यह क्वेश्चंस मिलेगा, जरूर मिलेगा। यह क्वेश्चंस वह है जो यूपीपीसीएल के जो पेपर मैंने इससे पहले करवाया है, सातवां मत देखना, छः तक देख लेना, उसमें आपको यह क्वेश्चन जरूर मिलेगा। यानी कि सेम टू सेम क्वेश्चन है जो यूपीपीसीएल में भी आया है और dmrc में भी आया है। तो दोस्तों क्वेश्चन अपन यह नहीं सोचना चाहिए कि अपन dmrc का पेपर दे रहे हैं तो ओनली dmrc का ही पेपर देखे, Uppcl का दे रहे हैं तो Uppcl का ही देखे। दोस्तों कोई सा भी पेपर हो technical का, सभी देखने चाहिए, सभी क्वेश्चंस इधर उधर होते रहते हैं, ठीक है। तो आपको सभी पेपर देखने चाहिए। तो यह क्वेश्चंस का मैं आंसर तो क्या, आंसर तो डायरेक्ट है वैसे, तो देख लिए, छत के पंखे को फर्श से ऊपर लटकाया जाना चाहिए तो दो दशमलव सात पाँच मीटर ऊपर लटकाया जाना चाहिए। इसके बारे में मैं ज़्यादा नहीं बताऊंगा, डायरेक्ट अगले क्वेश्चन पे आएंगे। लघु पथित परिपथ में प्रतिरोध का मान कितना होता है? लघु पथित परिपथ में प्रतिरोध का जो मान होता है ना, वह शून्य होता है, ये ध्यान रखना। लघु पथित क्या होता है कि जैसे कि यहाँ से एक बैटरी है, है ना, और इधर बल्ब है, ठीक। अब इसमें यहाँ से अगर डायरेक्ट कर दें तो इसमें प्रतिरोध का मान शून्य हो जाएगा। पहले क्या होता था कि इधर अगर यहाँ दो ओम का भी अगर ये बल्ब है तो पहले दो ओम रेजिस्टेंस था, ठीक है, लेकिन अब अपन ने कर दिया डायरेक्ट, तो करंट क्या होगा, डायरेक्ट जाएगा, तो यह क्या हो जाएगा, प्रतिरोध शून्य हो जाएगा। ये डायरेक्ट करंट है, ये किसी भी उपकरण के अंदर नहीं जा रहा, तो इसको बोलता है डायरेक्ट लघु परिपथ होता है, ठीक है। ये इसका जो प्रतिरोध होता है वह क्या होता है, शून्य होता है, ये ध्यान रखना। हाँ, धारा का मान उच्च होता है, ये जरूर ध्यान रखना। अगला क्वेश्चन है आपका लास्ट और अंतिम क्वेश्चन है, पाँच पाँच एस अवधारणा। यहाँ पर फाइव एस जो लिखा हुआ है का दूसरा चरण क्या है, तो इसका जो दूसरा चरण है ना दोस्तों, वह है सिस्टमेटिक अरेंजमेंट, क्रमबद्ध व्यवस्था, ठीक है, यह ध्यान रखना। आपके जो 25 25 क्वेश्चंस के हिसाब से आज के 25 क्वेश्चंस भी समाप्त होते हैं। इसी के साथ आपके 200 क्वेश्चंस पूरे हो जाते हैं दोस्तों। इसी प्रकार अपन 1000 टोटल क्वेश्चंस करेंगे, तो आप रेगुलर हमारे साथ जुड़े रहिए। हम आपको सभी जो ओल्ड पेपर्स हैं वह करवाने जा रहे हैं, तो आप हमारे साथ जुड़े रहिए और टेलीग्राम पर भी जुड़ जाइए ताकि आपको रोज़ वीडियो मिलता रहे। जो भी वीडियो हम यूट्यूब पर अपलोड करते हैं वह हम टेलीग्राम पर शेयर करते हैं, तो आपको वहाँ पर मिल जाएगी। ठीक है दोस्तों, कैसा लगा वीडियो? अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो दोस्तों एक छोटा सा काम जरूर करके जाइएगा, लाइक कर दीजिएगा वीडियो को ताकि हमें प्रसन्नता हो। और अगर कोई आपको क्वेश्चन समझ में नहीं आया है या कोई दिक्कत है, हमने कुछ गलत बता दिया है, तो कमेंट में लिखिए ताकि हमको भी पता चले और आपको भी, आपकी भी समस्या का निवारण हो। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं कल नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए करते हैं आपका धन्यवाद। और मकर संक्रांति की आपको और आपके परिवार को सभी को ढेर सारी शुभकामनाएं। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।